दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे mahatriphaladi ghrit के बारे में, जो कि आंखों की लगभग सभी समस्याओं के लिए बहुत ही असरदार मेडिसिन है। तो इसके फायदों से लेकर इसे कैसे यूज करना है, इंग्रेडिएंट्स, साइड इफेक्ट, सावधानियां, सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा, तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। देखिए दोस्तों, mahatriphaladi ghrit और भी बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, जैसे baidyanath, patanjali, श्री श्री और भी बहुत सारी कंपनियां। आप चाहे तो किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस mahatriphaladi ghrit को बेहद बेहतरीन जड़ी बूटियों से मिलाकर बनाया गया है, जैसे त्रिफला, सतावर, गिलोय, पीपल, मुनक्का, हरड़, बहेड़ा, आंवला, छोटी कटेली आदि ऐसे और भी कई महत्वपूर्ण जड़ी बूटियों को देसी गाय के घी के साथ मिलाकर बनाया जाता है, जिस कारण ये mahatriphaladi ghrit बेहतरीन औषधि बनके तैयार होती है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों की। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि mahatriphaladi ghrit आंखों की लगभग सभी समस्याओं के लिए बहुत ही असरदार दवा है। आंखों के रोग, जैसे अगर आपकी आंखों में दर्द होता है या फिर आंखें आपकी ज्यादा सूखती हैं, ड्राई आइस है, या फिर आंखों में एक जलन सी होती है, या फिर आपकी आंखें लाल हो रही हैं, यानी आंखों का लाल होना, इन सब के लिए mahatriphaladi ghrit का काफी बढ़िया फायदा जो है वो देखने को मिलता है। दोस्तों, इसके अलावा पलकों से संबंधित किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है या ग्लूकोमा, या फिर इसके अलावा आंखों से पानी आना, आंखों में खुजली होना, तो उसमें भी काफी फायदेमंद है। दोस्तों, इसके अलावा आंखों की सूजन या फिर नजर की कमजोरी किसी भी प्रकार की हो, चाहे पास की चीजें दिखाई न देना, दूर की चीजें दिखाई न देना, तो उसमें भी फायदेमंद है mahatriphaladi ghrit. दोस्तों देखिए, कुछ लोगों में देखा गया है कि उन्हें शाम को कम दिखता है, जैसे जैसे शाम होती है, अंधेरा होता है, तो उनको दिखना कम हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी यह आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। आप इसका इस्तेमाल करके इसके भरपूर फायदे हैं वो ले सकते हैं। देखिए, इसके अलावा अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें सिस्टम वर्क ज्यादा रहता है, कंप्यूटर के आगे, लैपटॉप के आगे आपको ज्यादा समय है वो बिताना पड़ता है, तो उनकी वजह से जितनी भी प्रॉब्लम आंखों में होती है तो उन सारी प्रॉब्लम को दूर करने में भी ये काफी मदद करता है mahatriphaladi ghrit. दोस्तों, इसके अलावा pollution के कारण हमारी आंखों में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम सी होती है, तो उनसे भी बचाव के लिए आप इस mahatriphaladi ghrit को ले सकते हैं, उसमें भी आपको फायदा मिलेगा। दोस्तों देखिए, आपकी जो आई की मसल्स होती है और आपकी जो आई की नर्व होती है उनके लिए भी काफी अच्छी है, और आपका जो आई विजन है उसको भी और कलर विजन को भी इंप्रूव करता है mahatriphaladi ghrit. तो दोस्तों देखा आपने आंखों के ऊपर इस mahatriphaladi ghrit के कितने सारे फायदे हैं, यानी हम बोल सकते हैं कि एक प्रकार का आई का टॉनिक भी है mahatriphaladi ghrit, क्योंकि इसके आंखों के ऊपर फायदे ही इतने सारे हैं।
दोस्तों देखिए, आंखों के अलावा भी इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं। ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी मजबूत बनाने का काम करता है। अगर आपको भूख नहीं लगती है तो ये आपकी भूख को भी बढ़ाने में काफी मदद करता है और साथ ही साथ ये आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करने का काम करता है। तो दोस्तों देखा आपने, इस प्रकार से इसके कितने सारे फायदे हैं। खास तौर पर आंखों के लिए तो ये बहुत ही बढ़िया काम करता है। दोस्तों अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है तो देखिए 5 से 10 ग्राम आपको इसे एक बार में लेना होता है और दिन में 2 बार आप इसे ले सकते हैं। देखिए आप इसे गर्म पानी के साथ या फिर गर्म दूध के साथ आप इसे ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इसे गर्म दूध के साथ लोगे तो आपको इसके और भी अच्छे खासे रिजल्ट जो हैं वो देखने को मिलेंगे। लेकिन देखिए अगर आपको दूध पीना है वो पसंद नहीं है, दूध पीने से आपको कुछ प्रॉब्लम वगैरह होती है तो आप इसे गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। दोस्तों देखिए डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग ही डोज डिसाइड होते हैं। देखिए अगर आपको प्रॉब्लम ज्यादा नहीं है तो आप इसे दिन में एक बार कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका ऐसा कुछ साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं, या अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। दोस्तों देखिए यहां मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा कि अगर आपको डायबिटीज है या फिर आप किसी अन्य गंभीर बीमारी से ग्रस्त हैं तो आप इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों जाते जाते इतना मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि अगर आप इस mahatriphaladi ghrit को लेते हो तो आपको अपने खाने पर भी विशेष ध्यान देना है। हेल्दी डाइट लीजिए, दिन भर सही मात्रा में पानी पीजिए, टाइम पे खाइए और टाइम पे सोइए, सुबह एक्सरसाइज जरूर करिए। Junk food, fast food, alcohol इन सब चीजों से दूर रहें, जिससे आपका शरीर जो है वो काफी स्वस्थ बना रहेगा और आप इस mahatriphaladi ghrit के और भी भरपूर फायदे हैं वो ले पाएंगे। तो दोस्तों ये थी mahatriphaladi ghrit के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस mahatriphaladi ghrit को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.